मुझा कर दोस्तों मैं उंपर का चोदरी स्वागत करता हूं आपको प्रिए को लीप ऐसाेीयु दूस्तों नास्ट-क्लास में जो पढ़ा था लूप पड़ लिया था रोप लिया थाए लूप पड़ लिया था अब लूप लिया था हूं तो मोनोट क्या होता है आपने पढ़ा था कि एक सेमी ग्रूप है तो मैं बोलता है बीजगनी ते सरचना बीजगनी ते सरचना जी को मा स्टार एक मोनोट कहलाती है येदी पहला पॉन्ट दो अपने बात क्या करना है मैं बताना कि मोनोट क्या होता है तो मैं बोलता है बीजगनी ते सरचना है जी को मा स्टार जो क्या कहलाती है मोनोट कहलाती है येदी पहली बात तो ये संक्रिया स्टार जी में क्या हो सहचारी हो क्या हो बटा सहचारी हो सेकेड पॉइंट पॉइंट समुचे जी में संक्रिया स्टार के लिए इस परकार विद्यमान हो की हो की ए स्टार ए इक्वल टू ए बराबर ए स्टार ए चाहे जो ए बिलॉंग किस के लिए जी के लिए कहने का मतलब आपका इक बीजगनी ती सरचना है जी को में स्टार यह क्या कहलाती है आं गराथ क्या कैलता है मla independence या इस ती परीवासा हो जो आ waving Bronze दो स्टार को सभल प्रीवासा के बन्गें तो की बोलने बैर दो कि क्या क्या बनता है lad зачा अक ही कि लूखी तो क्या आता है दूसरी परिवासा क्या कहते हैं दूसरी परिवासा है कि बीच गनिती सरचना जी को मैं स्टार्ड तो यह होता ही होता है क्या बन जाएगा किया बन जाएगा थीक क्या बन जाएगा से ग्रू तो लिखो क्या है ट्यविवासा है एक सेमी ग्रूप जी कमा स्टार मौनोएड कहल आता है ये दी ये दी, पहला पॉइंट कहा लिखेंगे ये दी संक्रिया स्टार के लिए समुचे जी में एक अव्यव एक अव्यव इस परकार विद्यमान हो की हो की ए स्टार ए इक्वल टू ए बराबर ए स्टार ए चाहे जो ए बिलॉंग किसके लिए जी के लिए ठीक है कहने का मतलब सेमी गुरूप के साथ में क्या आजाए आइडेंटिटी आजाए तो क्या बन जाएगा अब दूसरी बात आपको बता है लो बीज गणी ते सरचना शरचना ठीक है दूसरी बात मैं याँ बोल दिता हूँ साथ चरिये एक है तत्समक ठीक है इन तीनों को मिला कि क्या बनता है मोनोईड बनता है क्या बनता बेटा मोनोईड बनता है लेकिन इन दोनों को मिला कि क्या बनेगा सेमी गुरूप बनेगा और इन दोनों को मिला कि क्या बनेगा यानि पहले और तीज़रे को मिला कि क्या बनेगा? लूप बनेगा. क्या बनेगा? लूप बनेगा. तो मैं यहाँ कहना चाहता हूँ. मैं कहना चाहता हूँ कि साहब एक भीजगनी ती, सरचना, या मैं बोलता हूँ, एक semi-group, लूप वाली होगी, दोनों को मिला कि उसमें क्या हो, तच समय करें का स्तित्व हो, तो क्या हो जाएगा? मॉनवीड हो जाएगा. अब मैं दूसरी परिवास और लिखता हूँ. मैं बोलता चाहता हूँ, कि एक लूप, मॉनवीड कहलाता हूँ, परिवास नमबर तीन लिखूँ, एक लूप, मॉनवीड कहलाता है, एक लूप, G, स्टार लेलो इसको, G, स्टार, मॉनवीड कहलाता है यह थी, मॉनवीड, कहलाता है ये दी संकिरिया स्टार समुचे जी के लिए क्या हो साचरी हो क्या हो साचरी हो अब आता है इसका एक्जामपल की बात आती मैं पहला एक्जामपल लेता हूँ आर प्लस क्या लेता हो? आप को बता है आर है मैं बात सुनना चाहूंगा आर को ऐसा लिखता हूँ इसा है इसका मतलब यह सिंपल आर भी लिख सकते हैं कही और में नैचूरल नंबर को इस परकार लिखता हूँ आप रहू क्या बोलते हो real number set of real number मैं आपको रोज भी तो बोल सकता हूं मैं इसको मैर set of real number बोलूगा, यह अपका latent words होते हैं इसको symbol होते हैं, एक फरकार क्या होते हैं, symbol होते हैं, क्योंकि R4 रोज होगा है समझ गए है और यह पूरार फूर सेट ओफ रियल नमबर तो आप हमें सेट ओफ रियल नमबर को में इस फरकार लिखूंगा बेटा सेट ओफ नेचुरल नमबर को में एन लगाके इस फरकार लिखूंगा ठीक है सेट ओफ रेशनल नमबर को में ऐसे लिखूंगा ठीक है और स लिए बात करतेको संक्रिया स्टार सुरिया संक्रिया प्लस आर मैं डिवाधारी है ठीक है एक्जाम्बल पहले पढ़े थे प्लस ऑंक्रिया और में सवाचारी ऑठीक है तो यहां प्लस घ्रीया में और ये प्लस अंक्रियार में किया साचरी भी है और आप होता है क्या है धीवाधरी भी है यानि इसका मतल Signal इता है टीनों को मिला कि क्या बन गई आ था नोट बन गया नहीं बनगा और ऑद नहीं बन गया चलो दूसरी बात जयाड फ्लस की बात करता हूं, मॉनुँड है क्या, व्लस अंक रिया साचरिया, प्लस के लिए रिख यह में है, और उनू पुनाग सकता है, पुनाग होता है, कहने का मतलब क्या हूए, अगेञ इसको क्या है, अगेञ ज 생각े डाहन ही, कर सकते हैं दूसरी बात आरगोना एक गुणा संक्रिया में सांजधार में धीवाधर ही होती है दूसरी बात क्या एक साच्री भी घै को नहीं वेसिक पिर थे में इसे अंब्रच जो एंडों में इसे बात घम गुना संकिर्या के लिए पिल्कूल वने है उपकर देता है विल्कूल उपस्तिता है विल्कूल दुले है दिवादारी भी विए ακिया बिल्कूल स्कांदी क्या होगाँ है इस प्रकार आग्जामपल से है Instability का का पोछो discharge Cunnata नॉर्मल रीये कॉछ चलो बीटा, आगे बात करते हैं समुव की बात करते हैं, मैं आपके बाद आपके बाद आज कोई बीजगन्यति सरचना कशी और साचारी is constitute आज फोकशा करें clean तो भीजगनेिती सरचना है , वह भीज गणेधी सरचना क्या हो साचारी हो उसमें तत्रचाम कवसी हो और वेज़ बन गया अब गशना क्या हैssä इसों कॉन हेता लेज़िक बिढ़़न और एक्सेंड कर देखंए। है करतो है favor अथ समू है पहले तुम चोटी सी बात पूछना चाहता हूं समुआ इसने पहले बात किया तो जो आपने पढ़ा वो बताओ पहले मैंने पढ़ा गुरुपोईड या इसको दूसरा लिख दो गुरुपोईड है ठीक है गुरुपोईड ये बात कर रहे हैं क्या होता है ये बीजगनी दी सरचने होता है क्या होता है एक ग्रुपोइड नहीं अब आता था एक इसके बाद मैं लिखता हूं, मॉनोइड लिख दूँ, क्या बोल दू बेटा? मॉनोइड बोल दू, मॉनोइड क्या होगा? यह लूप प्लस क्या जाय? साथ चिरेता जाय, क्या जाय जाय बेटा? असोसेटिवटी तब समय बोलते हैं आइडेंटिटी हो साचिटिवीटी ठीका साचिψेता कहिए कीये मतलब यह है कि आपका। गुरूपोइड प्लेस आइडेंटिटी ऊसोषिय्टीव स्वेड्टी ऑश चमंद है है यहनि आपका मौन रेक्ट होता है मौन रेको कोते है उसे साथ में त हमी झाल रेको अ सिर्भी लूर्ड यहाँ क्या है में चीज़ाय करें यहां पर क्या निल्ग हो प्लैस क्या बोल से मिला हो इसके ने में साथ अच्रेट और अब साथ क्या बना दो तत्समां करें वो टू किया बन जाएगा मोनओड बन जाएगा अब देखो बात या अब मोनओड में मैं क्या एड करूओ यह ज किसा वह आपको या बन जाए-समुवा बन जाए पिर श Solar second orange आए-पिर 15 च साथ में और गया है अड़ाई बन जाए बात समझागे तो देखो पड़ा पड़ हेटिंग लालो सम्मू है क्या हेटिंग लालो सम्मू की हेटिंग लालो देखीगा सम्मू है ग्रूप देखो एक मौनो एड जी को मैं स्टार क्या कहलाता है सम्मू कहलाता है यदी एक मौनो एड जी को मैं स्टार क्या कहलाता है सम्मू कहलाता है यदी पहली बाद ये थी G के परतेक अव्योव का G के परतेक अव्योव का किसके साथ संक्रिया स्टार के सापेक्स G में यानि G के परतेक अव्योव का संक्रिया स्टार के सापेक्स क्या हो प्रतिलोम विद्यमान हो विद्यमान बासनारे जांदी यानि Monoid में एक Property और क्या एनद करी है Monoid प्रोपटी और एनद यह करी है कि साथ आपका G का कोई भी Element उठाओ और उस Element के संगत यानि J का कोई भी Element उठाओ और उस Element के संगत विदय माहनो थैकर विड है यसा उपस्तितों हो जाए तो वह क्या करते हैं रापि Ali दुसरी वरिवास से भोलता हूं ठिकला इन मौनवेड मेडिक्र चीज होती है विच गनी ती सरचना में तैना में बोलतू पुर्टी भी थो क्लोजर प्रोपर्टी दी क्या हो थैना थत्समग विच प्रोपर्टी धिसना हो नौक एल्म में घ्कलो फोर्टी वह डोर्टा पोल उसके साथ क्या परतिलों मोरे नी चारों प्रोपर्टी मिला के क्या बन जाएगा क्या बन जाएगा जी को मैं स्टार एक समु बन जाएगा बात समय आगे यानी संक्रिया स्टार क्या जी में क्या हो संवर्थ हो संक्रिया स्टार की जी में क्या हो साच्रिया हो संक्रिया स्टा के लिए पर्ते को यू कि संगत क्या हो जी में पर्दीलों विविद्यमान हो तो चारों मिला के क्या बन जाएगा एक समो बन जाएगा तो फटावट क्या लिखें ये थी कि जी एक कि एरिक समूचे है कि अधा कि संक्रिया स्टार एक जी में दिवादारी है तो बीज गणीत ये स्रचना जी कोमा स्टार कौन बीज गणीत ये स्रचना जी कोमा स्टार समूच कहलाती है ये थी पहली बात संक्रिया स्टार जी में क्या हो बेटा साच चरी हो दूसरा पॉइंट संक्रिया स्टार के लिए जी में कौन विदेमा हो तद समगे विदेमान हो संक्रिया स्टार के लिए जी में तज समख अवयव विद्यमान हो अथार्थ इसी को क्या बोलते हैं दूसरी लेंग्वेज में क्या लिखता हूँ अथार्थ दीर एक्जिस्ट ए बिलॉंग तो जी अथार्थ ए बिलॉंग तो जी के लिए दीर एक्जिस्ट ए बिलॉंग तो जी सच दाट ए स्टार ए बराबर ए बराबर ए स्टार ए चाहे जो ए बिलॉंग किसके लिए हो जी के लिए यानि इसी बात को हम लिखेंगे बैटा इस तरीके से लिखेंगे ग्रें कैसे लिखेंगे इस तरीके सेव आती है नेक्स फर्तिलों में अव्योकास्तित पर्तिलों में अव्योकास्तित तो दो बात तो ओगी तीसरी बात तो कैसे लिए कि देखर का अ किcoins भात यह है ओ सेकरी operator सुचिशत के लिए जी के परते कावियो के संगत यानि संक्रिया स्टार के लिए जी के परते कावियो के संगत परती लोम हवियो जी में उपस थितो यानि इसकी मैतमेटिक लेंगवेज क्या होती है थार्थ ए बिलोंग सु जी के लिए दिरे एकस्ट भी बिलोंग सु जी सच देट कि A स्टार बी इकवल टो आइडेंटिटी बरावर बी स्टार ए जाहे जो A बिलोंग सु किसके लिए जी के लिए यह बाते हमने लिखी इसका बैसिकली मीनिंग क्या है वो देखिएगा लिखने को तो हमने लिख दी इदि आप से पूचा जाए कि समों की परीवासा क्या है तो आप क्या लिखेंगे आप लिखेंगे यदि जी एक एरिक समुचे तता संक्रिया स्टार जी में क्या है विद्यमान हो अथार्थ ए विलॉंग्स दूग और देरटव्यमान है इसका विद्यमान हाँ सका मतलब क्या है विद्यमान है ए विलॉंग जी टुच लाट एक वह बरावर स्टार एक वल्ट वापस ए न कोई भी आलीमेंट ले लो चाहे जी का लेलो अगली नमबर तीन ब किस्के वापस किसके बराबर आना चाहिए और V star equal to k के बराबर वापस आइडंट चाहिए कोई भी element ले जिका यानि हर एक element कि जी का हर एक element G के लिए क्या होना चाहिए उसका परतीला वह भी किसमें होना चाहिए जी में ही होना चाहिए इनों property hold कर दे कौन कोई भीच कर नहीं तो वह भीच अच्छा जी को बाइश टार क्या कहलाती एक समुआ कहलाती है अब देखो मेरा बात के इसका basically meaning किस तरीके से निकालते हैं क्या होता देखो मैं यहांसे बात कहना चाहता हूँ यह identity का inverse का मतलब क्या है इस में बोलता हूँ कि सॉप मेरा पहले दुविट्रेश अपता है तो उसका चेक करऊंगा असोसीट टीटीटिट रोंगा इनी सबसे पहले मेरे काम यह है कि आपको क्या चेक करना एक क्लोजल नेस चेक करनी है कि इन वताना कि भीच कनिती स्रचना है या नहीं है यह यहां तो हो गया उसके बाद नेक्स स्टिप में चलेंगे और नेक्स स्टिप यह कहती है कि आपको उसके क्या चेक करो इसकी साच रिता चेक करो पहला काम बीजगनिती स्रचना बोल दो या इसको क्लोजर बोल दो या फिर किसी बाइनरी ओप सटिस्वेक्शन बोल ठीक है एक नमबर हो गया दो नमबर में साच रिता चेक करते हैं यह दोनों प्रोपर्टी जैसी चेक हो जाए तो अगली प्रोपर्टी को नाती हम चेक करत कि उसले मेंट को इसरे और सका करेंगे वापस वही आजया और यी इस टार के वापस क्या आजया और को चा हworks कि किसका हो बिटा जी को यानि पाहले प्रोपर्टी वीजगनिती संगत रिजनु Committee हरे उस मीदा आइटीन्टीटी ये तीनु चेक होने के बाद कह स्कुत के hanxi सब्सक्राइब हréalँ नहीं है वह उन्यों चेक करें निया विभी सेने मिला है तो मैं क्या होती हिए वात तैंग सब्सक्राइब कर दो है लिए यहां से बता चल्प कि एक हां इनवर्स कौने वेड़ा भी ए तभी तो एक को बीच से ओप्रेस्न करेंगे वापस का है गाप आइडिंटिटी आइज से मैं एक बात बोलों आपसे अपने अभी इसको बिखना में समझाने के लिए बोल रहा हूं आपने लिखा आर प्लस लिखाता है क्या लिखाता है आर गुणा लिखाता है और बीच कर देटित रचना बिल्कुल है अब मुझे यह बताए इसका आइडिंटिटी कौन है गुणा संकरी और गुणा संगरी एडिंटी ओल्विज किया होन होता है तो बेदा मैं इसका एक एलमेंट उठाऊओ इंसका एक एलमेंट मैंने कौन उठा लिया एक को मैंने वा अब मुझे इस ऐलिमेंट का परतिलोम क्या होगा? एका पर्तिलोम क्या हो गांगरा मुझे यह बता है कि कोई भी ऐली मेंट का पर्तिलोम हमें च एक करना है तो मैं उखे इस में इंवर्स कभ चेक करूंगा इनवर्स तब चेक करूँगा जब मुझे उसके अल्रडी फाइंड आउट है यानि नमबर तीन की प्रोपर्टी थी वह हमें पहले से पता थी पता होने के बाद हम किसको चेक करते हैं इनवर्स को चेक करते हैं इसका मलब जब नमबर चार पर जाएंगे तो नमबर तीन वाल करने बाद resultant मेरा क्या आइडेंटिटी आना चाहिए क्या आइडेंटिटी देखो मुझे पता है कि साथ आइडेंटिटी इसका E ब्राबर 1 है अब मुझे इस element का इसका कोई भी एक element लेलू मैं B ले लेता हूं मुझे इस B का नहीं होना चाहिए जीरो नहीं होना चाहिए जीरो मैं B को किसे ब्रॉप्रेट करते हैं रिजल्ट मेरे क्या आइडेंटिटी आगया कि नहीं है इसका हमाले एक element में एना i can a joda की वापस मेरा ऐया जाया है इसके element के साथ में क्या गुणा करूं की वापस मेरा यहाज़ए आज़ाया है संद्कैंँ आपको यह याद रखना है इसके element में क्या जोड़ू है याने क्या तामत्र याद रखना है वह इस प्रकार 0 जोड़ो हो चाहिए प्लस 0 करो वापस आना क्या आपका यह आना है को तकलिफ आई किया अर दोनों रिजल्ट यह आ रहे हैं मेरे अच्छा जी इसका मतलब यह हुआ कि प्लस अंक्रिया के लिए आर में आइडेंटिटी कौन हो जीरो अब मुझे पता चल स्काल मेरे वापस कि आज़ा ची आज़े तो आप बो अदो क्या जोडो ए पिस मेर है ड़ाओ अशब्गार माइन जोड़ो यह आज आ जदो बोलो कि मैथ मैथ आ कर या यह इंतो आए आध neyलुजीर का फो देंशनलग आवक्षि लिएपने मायनिस वापस मेरे बिजा रह इन्वर्स के साथ और अपरिशन करेंगे एलिमेंट का परेशन करेंगे रिजल्टर्ट अब आपका आइंडिटी अब मुझे बताओ हो इसमें पड़ते का वियों का इनवर्स एक कैसे करते हैं आपने वह बुछ है तो इसका मतलब किसमें इसमें एक जिस्समें इसमें और हर एक एलिमेंट का इंवर्स आप एक का एक का एडि-ए-र्में लोग तो माइनस पक्काई होगा चाहे बी लोगे तो टो भी वास्तिक संका लोगन साथ ही होता है इस परकार हम बताएंगे इनल процव हम चेक करते हैं यानि içलों काा इन्वर्स का इनवर्स केकत यह है तो यह तो इंтовक क्रेंगे तो knob Обरेसयों करने क कब गार्फ किया होगा स्क्राइटेट होगा तो देखी हएं तो देखएगा लिकिस की तो यह थोड़ा समझाने के लिखाता है मैंने लाव समझो देखो विड़ा लिखो नोट लगा गए यदि यदि किसी आवयोव आपने बोला ना कि एका परतिलों भी है किसी आवयो आ का परतिलों भी है तो भी को कैसे रिपर्जन करेंगे एक विखोटा इदी किसी आवयोव आ का परतिलों भी हो तो अब यह खोगा अब एइंवर्स अलग लोग लोग वणता कैसे यह थी आपको पता है कि operation मेरा plus है तो a का परती लों मेंसा minus का a होगा a का परती लों मेंसा क्या होगा minus का a होगा ठीक है तो उसस्तिति में a inverse किसके बराबर होगा minus a के बराबर होगा यहां इसका मतलब यह नहीं है कि वह inverse का मतलब 1 upon a ही है always जैसा operation होगा उसके coding represent करेगा इदि आपका operation गुणा का है तो इनवर्स का मतलब है 1 upon a इदि आपका प्लस का है तो इनवर्स का मतलब है माइनस का ठीक है एक्जांपल्स करेंगे बहुत अच्छे समझ में आ जागा दोग चेक करेंगे कैसे करेंगे ठीक है तो यह बाते हैं मैंने परिवासा लिखी किसकी सम्मुख की तो मैं बोलता हूँ दूसरी बात एक दूसरी परिवासा और लिखो छोटे सी दो तिया परिवासा लेकिनी है मैं मिटा तो इसको मैं देखिए का फिर क्या दिया सम्मुख के एक परिवासा और लिखो देखो यह ती यह ती एक एरिक सम्मुचे है तता संक्रिया स्टार मैं यहाँ पर दिवाधारी नहीं कर रहा हूँ जयाद रखना मैं संक्रिया स्टार क्या नहीं कर रहा हूँ दिवाधारी नहीं कर रहा हूँ तता संक्रिया स्टार जी पर क्या है परिवासा अब यह अबैइनरी है या द्विशी नहीं पता जी फर का है कि परी भासित है तो एजि eyes स्टार एक क्या होगा इस समूवार Hindi तो जी को जिर क्या होग है एक समूवार होगा यह दी पहला का लिए टेर्म थे ब् Bev Euro क्या क्या है मैं बीझ्गनी भी बोल सकता हूँ और मैं दूसरी लेंगवेज ओर बोल दूगा क्या संक्रिया स्टार जीपर क्या हो समवर्थ हो दूसरा पॉइंट कि यह नहीं भीजगणी तेका टंटा खितम हो गया ना रे भीजगणी स्टिश्टना को खतम करते हैं हमने क्या बोल दिया संक्रिय स्टार्ट्सी पर Suzanne पक्या हो बढ़ा आ खा कि थे संक्रिया स्टार के लिए जी में क्या हो कि तत्समध आउन्य ते लिए फिर दिमान हो ठीक है वह तत्समध आउना चाहिए जिसे अपने एक जामपल लिया था, n प्लस, बताओ, n में क्या ऐसे element में क्या जोड़ू कि वापस मेरा a यह आजाए, आपने वाला साब 0 जोड़ो, इधर भी क्या जोड़ो वापस, a प्लस 0 करो, यहनि आपने 0 जोड़ा, और result मेरा a आया, तो क्या यह 0 n में है क्या, नहीं ह इसका मतलब इस önce में क्या नहीं है? इसन्कृए के लिए, n में इसन्कृए के लिए समत भूलते इन में अमनों मैं ततमृए कई नहीं है, आपने शंकृण साब बडलो गुणद, इसमे तो है, तो आपको पूरी लेंगेज बोलनी है, क्या बोलनी है? किसाब आयन में संक्रिया प्लस के लिए तत्समग एकास्तित्व है नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि मैंने क्या किया एमने मैंने क्या जोड़ा जीरो जोड़ा तभी तो मेरा यह आएगा वापस भाई मैं कौन सा संक्रिया के लिए आइडिंदेटी है लेकिन जीरो इस एंड में तो उपस्तित नहीं है तो में क्या बोलूगा में बोलुगा साब एन में सेंडिया पलस के लिए आईटिंदेटटी विवकास्तित्व है नहीं सम्झाएं मेरा तको याद याद रखने यानि करने में संक्रिया स्टार के लिए जी में क्या होना चाहिए यानि संक्रिया ये यह स्टार हो और ये जी हो तो संक्रिया स्टार के लिए जी में क्या होना चाहिए तजसमग अभियो होना चाहिए और तजसमग अभियो विद्यमान होना चाहिए और जी के, परते कव्यों के संगत, संक्रिया स्टार के लिए जी के, परते कव्यों के संगत, परतीलोम अभयो, यानि जी के, परते कव्यों का परतीलोम, वापस किसमें विद्यमान होना चाहिए, जी में विद्यमान होना चाहिए, संक्रिया स्टार के लिए जी के, परते कव्यों संगत परतिलों, अभियोग? जी में क्या हो? उपश्व दित नहीं? यानि अभ ये चारो प्रोपर्टी मिला कि क्या बनके? क्त बनके क्या जिए अचारों चारो प्रोपर्टी को मिला कि कौर? एक ये जी को माच्ड garlic अभी मैंने यहाँ नहीं बोला था कि भी जानी थी स्वाइच ना फॉलेक तो G, संवर्थ संक्रिया स्टार जी पर क्या हो गईठा समवर्थ हो larger हो याँ मैं दूसरी बात क्या बोल दूं संक्रिया स्टार जी पर क्या हो दिवाय धारी हो या दूसरी यां दूसरी बात क्या बोल दूँ जी को माश्टर प्रयड हो यह समि चारों प्रोपटेट dify यानि इस एक की बात क्या है इन चारों यह लिए लिख सकते हो सवर्त हो संंकृया स्टार दिवातर। दिवादर यह हो या जी को मैं स्टा वीच करता आति सार कि यह इसा होना चीए कि उस निठल एलिमेंट के साथ कोई भी एलिमेंट का ओप्रेशन करें तो वापस वहीं अजये निठला एलिमेंट ऐसा करने सायए सब रोल नहीं हो कहने का मतलब यह वह ठीक है और साथ में क्या हो संगीरा इश्टार के लिए जी के पढ़ते कवी सब्सक्राइब करते हैं अश्या उससे पहले एक छोटी सी बात दोर करते थे हैं मैं एक छोटी सी बात Lord above妬मू क्या बृंता ऑभीड़ा अब लिसमुर तो अबेलीसमुर क्या होता है उसकी परीबा साली को कि है कि एडिंग दालो uzzाटली शाटली संब है हीखिएक हरतर ले ढी Almagnar कि अबेलियन ग्रूप ठीक है आबेली समुव है अब देखो सम्मो तो आचुका हमने पढ़चुके सम्मो के लिए कितनी प्रोपर्टी होनी ची है यदी जीको मैं स्टार एक सम्मो है तो स्टार संक्रिया क्या होनी ची समवर्थ होनी ची है साचरी होनी ची है अ stop辦法 अस्तित्व होना ची है और परतेगो दोना ची है behaves太ioть सचब को मर्च रेकर होना ची है तो यहनी मतलब सम्मो क्या होता है घудаा स्टार है स्टार संक्रिया जी पे क्या हो संवर्थ हो क्या हो साच्रिय हो क्या हो तत्समय गयुका अस्तित्व हो और परतिलों में युका अस्तित्व हो चारू बात बोलनों क्या बोलो संक्रिया क्या हो संवर्थ हो संक्रिया स्टार क्या हो साच्रियो संक्रिया स्टार के क्या हो के जदि संक्रिया संक्रिया स्टार को सम्वर्त हो संक्रिया स्टार के लिए जी में दखया विक कै बोरेंत भीUpAm一次 में भीया कुंवा तो कर लेना नीन इस टिय को तो क्या बोलेंगे? sum वर्थ, शाठचरिये, ब्धन्य हो लिखती तो और परतिलों में उखती, दूर्श समय चेछेगी मिलागे क्या बनेगा आपका समभ थिक समय अब क्या करता है अब रहता हूद एक प्रोपरटी कि एड़िता हूं। घंच वंपतय कर देता हूंने माणेक्ट पूराटी एड़िता, फिर ना मुन कहिंड़ा। मौनोट में एक प्रोपर्टी ओर और एड़ करेंगे ओए आपको अबिले में क्रूपर्टी करम मीनी में बतवा तो क्या बन जाएगा आपका आप्ली चीह स्मूर आ कि क्या अब एक केशा है मतलब करम कर ठीकिक साथ लगाओ एक का बी के साथ operation लगाओ या बी का एक के साथ operation लगाओ दोनों के result क्या हो बराबर हो यानि यह करम इनिमेता बताती है ठीक है तुम्हें क्या लिखतो एक समुए जी कोमा स्टार एक आबेली समुए कहलाता है कहलाता है ये दी ये दी एक कोमा ये दी एक कोमा बी बिलॉंग सुट जी के लिए एक स्टार एक कोमा बी स्टार एच चाहे जो एक कोमा बी बिलॉंग लेलो जी लेलो सम funded कहा isso मैरे बात यानि ए और बी दोन किसके element है जी के element तो उसके लिए क्या होना च्छी आशार्ट बी कोल डूट आबेली समुए कहलाता है येदी संक्रिया स्टार जी में क्या हो करम विनिमेता गुर्ण द्रम का पालन करे करम मेता कम्यूटेटिव गुर्ण धरम का पालन करे किसका पालन करे करम विनिमेता इस परकार ये क्या हो गया आपका एविलिन प्रॉप पर्टी अब बात करते हैं इसके एक अपल्स की देख विड़ा एक एक जांपल करें बहुत अच्छा कि बताएंगे साब वह आपका अपली समुए है या नहीं है किस परकार चेक करेंगे देखेगा मैं आप चोटी सी बात बोलता हूं सबसे पहले मैं आपको एक्जांपल लेता हूं आर प्लस की बात करता हूं किसकी बात करता हूं बिटा आर या नि वास्तिक संक्याओं का समुचे यह इति देर तो प्रिवासे चल रही थी थी कहा है इति देर किसकी बात चल रही थी प्रिवासे बात चल रही थी अब देखों क्या कहता हूं यानि सिद्ध करो आरेनी वास्त्विक संक्याओं का समूचे एक क्या है समूचे जहां वास्त्विक संक्याओं का समूचे है तथा यह क्या है योग संक्याओं ठीक है बैसमजारी हमें क्या बताना इसको क्या बताने बढ़ा समूचे बताना तो समूचे बताने के लिए सबसे पहले हमें संक्याओं को क्या बताना आर्पे क्या बताने दिवाधारी बताना है क्या बताना है दिवाधरी का मतलब क्या बताना है यानि यानि भीचिन बोल दो फिर बोल टो तुम भादने इतना चुर्ट में नी करए प्लोजरी त Does नींट जो करेंगे उस्एप समवर्त आउमें साप इ से ए often ने चांट है these अस्तित और चोथा में क्या दिखाना है पर किस दिखाने की यह गांत करें ने का निस वह इंटन्म सबический जिए बाध करेंगे वेटा नहीं पहला हेटिंग डालो समवर्ता। क्या डालो भीटा। क्लोजर। क्लोजर प्रोपल्टीड़। समवर्ता के लिए क्या करना है आपको A और B का दो यूमिस्ट उठाने पढ़ा। बदरलजी के उठाने हैं ? A और B के requirement कितने हैं ? वास्तिक होंगे तो मैं क्या लेता हूं माना आपको यह दिखाना है क्या दिखाना है क्लोजर का मतलब क्या होता है आपको इसके दो आपने किया शाखना है क्या अगर्व भी तो और गणल खोंगे तो अंका यह यह कर रहे तो आपस किसी से माना चाहिए वह है? है तो मैं कहा कर दूँगा कि यह प्लस संक्रिया आर पर क्या है संवर्थ है क्या बेटा या दिवाधारी संवर्थ जो भी है ठीक है तो क्या लिख लेते माना A, B belongs to किसके लिए R के लिए देखो A और B दोनों R में इसका मतलब A और B दोनों क्या है वास्तिविक संक्या है देखो A कुमा B विलोंक सो R के लिए तो इस परस्ट है A वै B दोनों क्या है बेटा वास्तिविक संक्या है दोनों क्या बेटा वास्त्विक संक्या है अरे हैं नहीं दोने वास्त्विक संक्या है और हम जानते है दो वास्त्विक संक्या को योग अगेन क्या होता है वास्त्विक संक्या होता है दो वास्त्विक संक्या को योग अगेन क्या होता है वास्त्विक संक्या तो हम जानते हैं कि दो वास्तिक संक्याओं का योग पुन है क्या होगा एक वास्तिक संक्याओं होगा अता है इन दो लोगा योग वापस किसमे जाएगा आर में जाएगा अपना बोला येस जाएगा क्योंकि ए और भी दोनों वास्तिका इसका मतलब मैं क्या कह दूँ मैं यह कह दूँ कि A प्लस B बिलॉंग सु क्या होगा आर होगा चाहे जो एक कुमा भी किसका लेलो बेटा आर का लेलो यानि अता है एक कुमा भी दोनों वापस किसमे होगा आर में होगा चाहे जो एक कुमा भी किसका लेलो तुम्हें क्या कह दूँ बताओ यानि इस बात से यह क्या कोई भी दो वास्तिक संख्या ले लो उनका योग अगेन क्या होगा एक वास्तिक संख्य होगा अतै संक्रिया प्लस क्या होगी यह संक्रिया प्लस आर पर क्या है संवर्थ है अगली बात क्या करेंगे दूसरा पॉइंट है साच चरियता किसकी बात है 7 strayAK तो 7 strayAK ले कितने element चाह striya हमें कितने element चाह था तो क्या लोख ले कि जा us लोख लेकिन तो माना e, b, c belongs to r को ले लो r ले लो तो हमें क्या दिखाना था तो हमें सी दिखाना है नहीं to show करना है क्या करना है कि a plus b प्लस C इक्वल टू A प्लस B प्लस C, ये करना है क्या? और ये करना है गया? तो देखो, LHS लिखे चलते हैं, वर्किंग रूल देखना बस? LHS, क्या होगा? A प्लस B प्लस C और आपको बता A प्लस B कोश्टिक होता था, कोई फरक नहीं परता क्योंगी दोग्या है, वास्तिक संक्या है, क्या लिख तो वापस? A प्लस B प्लस C, अब बात में करता हूँ बेटा किसकी? रहेचेस की, तो रहेचेस समय क्या आएगा देखो? रहेचेस में A प्लस B प्लस C, क्या लिख तो वेटा सको में? या A रिन दोनों को कोश्ट घडादू क्या बनेगा? B प्लस C, यहां से LHS बराबर RHS आपको? अज़ा नहीं है, तो मैं यह क्या लिखता हूँ देखीगा? तो जो मैं क्या लिखता हूँ? A प्लस B, प्लस C, चाहे जो A, B, C किसमे ले लो? R में से L, इसका मतलब मैं क्या लिख दूँ? इसका मतलब क्या बोल दूँ? बोल दूँ कि संकरिया प्लस R पर क्या है? शाच्चर यह ठीक है अब अगली प्रोपरटी कौन से आती बिटा तज समग होकास्तितों और परतिलों में होकास्तितों कैसे शेक करेंगे, देखिएगा देखना अगली परटिक क्या है नमबर इसको डाल जाल दो इसको क्या डाल देचंग है हुआ Ralph what state lawyers अस्टेटिश स्धित ऐ्देनली मैं existence of identity element तो मैं क्या करता हूँ आपको अभी तत्फ समग₂ theatre कि नहीं पाताा की कौन है तत्फ समग लीएध्यों radiant यह दी A belongs to R है उसका तत्समा कर वे हम क्या माल लेते हैं B माल लेते हैं B तो हमारा target यह है कि B की value क्या है और यह दी वो value R में उपस्तित है या नहीं यह दी वो value R में उपस्तित है तो मैं क्या कहे दूँगा कि साब उस संक्रिया के लिए R में identity element का existence है तो देखो क्या करता हूँ माल माना यह सेंग्वेज लिखनी है हर एक question में लिखनी है बस इसको एक बार आंक गाट बांदगे दिमाग में रखना माना A belongs to R के लिए तत्समा क्या क्या है आपको यह देखना है कि A belongs to R के लिए identity element ले रहे हैं अब आपको यह देखना है यह identity element क्या हूँ set में उपस्तित है या नहीं है बस आपको यह चाहिए टिक है तत्समा क्यों क्या है B है अब मैं यहाँ कोई guarantee नहीं रहा हूँ कि यह B R में ही है क्या A belongs to R के लिए A belongs to R के लिए संक्रिया किसका plus A belongs to R के लिए संक्रिया plus के लिए तत्समा क्यों B है यानि मैं यहाँ पे कोई guarantee नहीं ले रहा हूँ कि B ही R में है बस आपको यह सी दिखना है कि B भी R में हो जाए तो मैं कहे दूँगा कि R में plus संक्रिया के लिए identity of you का existence है मैं यहाँ बस इतना ही कहना चाह रहा हूँ कि साब A belongs to R के लिए यानि A मेरा R का element है उसके लिए संक्रिया कौन सी star या तत्समा क्यों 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 है B है या B की को guarantee नहीं ले रहा हूँ कि B कि हमें इस चेक करना कि B R में है या नहीं है है तत्समाख अव्योव की परिवासा से तत्समाख अव्योव की आज आपको contest रखनी है कोई भी आगे चेक करें कोशिन करेंगे तो उसमें यह लिखना कि संक्रिया जो दे रिकी उसके लिए तत्समाख अव्योव क्या होता है इसमें क्या वाल देता हूं कि कोई भी ले लो मैं पर्थम 2 ले लोता हूं किReg Urban तूर बता है तीन रिजल्ट है ये और ये आप कोई भी दो को ले लो तॉन परथम तो से मैं पर्थम से हैं बहुत इजी ओपुड से है फोरे में से पूरे मांकिस आएथ और आपके मान आर में है तो मैं सीधा कहा दूँगा कि A belongs to R के लिए संक्रिया प्लस के लिए तद समख अव्यों जो B कमान हो है वो जो B कमान जो आएगा वो है ठीक है यहीं चेक करना में पर्तम दोस है यह नहीं पर्तम इन दोस है क्या होगा A plus B equal to A है तो मुझे बताओ B बराबर क्या ह जी रोया क्या यह बढ़र जी रो आर में है क्या रेजी रो वास्तिक्स इंग है यह नहीं है विल्कुल है इसका मतलब बी बिलॉंग सुची आर तो अब मैं क्या करतूं मैं कहतूं कि साथ कोई भी ऐलिमेंट अपने तो मर्जी का ऐलिमेंट लिया था अब अब ऑल दू इस परष्ट है आता इस परष्ट है की A जनल दंज बिलॉंग सु आर के लिए टिर एकजिशन बिलॉंग सू आर सुरी एक र hack गया तिर एकजिस जीरो विलॉंग सु आर such that A plus 0 equal to A बराबर 0 plus का A चाहे जो A belongs तो किसका ले लो R का ले लो इसका मतलब मैं क्या कह दूँ मैं कह दूँ कि साथ संक्रिया plus R में identity 0 है अता है यहाँ संक्रिया plus के लिए R में तच समख अव्योव कौने वेटा सुन्य है सुन्य है नि 0 है यह तो आ गई अब आती है परती लोग में विविगास्तित्व है किसकी बात करते हैं परती लोग बस इसकी लेंग्वेज है कुछ ही नहीं है टेंसल लेने की जरुत नहीं है बड़ा बड़ा चिफका दो मैं अभी समख आँ दो मिनिट में ठीक है चलो मैं इसी उसको मिटा रहा हूँ और मैं इसी में चेंज करता हूँ सेम लेंग्वेज लिखने है दोनों में मैं लिख दे हूँ परती लोग का अस्तित्व है माना a belongs to r के लिए संक्रिया इस परते लों मभिक्रा मरें तो किसकी परिवासा सब्सक्राइं की पर यवासा से चाथ मांप तके तक एक को ये और परतीलों में रिजल वाहबस क्या पड़ा आइडिनडेटी यहा प्रतम दो से ए प्लस बीकमान किसके पराबर प्लस बीकमान क्या खाघए फिरा माइनस का यह अगा आगा फिरा मेंस का नहीं का मतलब यह वा इति है मेरा आर में है तो क्या माइनस भी मेरा आर में होगा गया बिलकुल होगा क्योंकि वास्तिक संक्या अरे बाई मैं बोलो पांच मेरी वास्तिक संक्या तो माइनस पांच भी तो आर में होगा बोले साब इसप्सटर भई मियनश को मांच पलस का दस भी तो र में यानि कोई भी वास्तिक शंक्यादिया बता रोऄ तो उसका मानश साइन and वास्तिक कीये इसका मतलब क्या हुआ बी बराबर कौन माइनस का वास्तिक से लिए माइनस का ये वास्तिक हिसएक to minus ka A plus ka A. चाहे जो A भी लोंग किसका लिलो बेटा R कालिए. मतलब लेंग्वेज आपको चेंज नहीं करना. अता है संक्रिया प्लस के लिए R में कौन? परतिलोम R में. अब यहाँ पर लेंग्वेज ऐसे 0 नहीं बताना. R में. अत्या संक्रिया प्लस के लिए आर में बर्तिक अवयोव के संगत कि परतिलोप अवयोव आर में विद्यमान है कहने मते हमना हमें बताना है कि सब कोई भी इलिमेंट यो आर में से उठा ना उसका परतिलोप इस टार में है ठीक है तो यह कौन सी property होगी चार property यानि अब कौन सी परतिलोम का अस्तित्य भी हमारे पास आ चुका है लास्ट चोटी सी property है करम वीनी में इता किसके बात करते हैं करम वीनी में इता तो बस आपको यह देखना कि परतिलोम अभी हो तो हर एक element के corresponding निकलता है जबकि जो identity होता है पू माइनस का ए आ गया यह दि आपने बी आर्में से उठाय तो इसका प्रतिलोम को लेगा माइनस का भी यह दि यहां को के का प्रतिलोम प्रतिलोम क्या हो जाएक माइनस का हो जाएक तो हर एक element की corresponding क्या निकलेगा बेटा इनव अब बात आती है करम वीनी में अग्ली प्रोपर की ऱ करते हैं क्या है कि मैं जो ड़ा या बी को एक बात क्या फर्पड़ेगा लिखाना लिखों प्राइज में फर्फाइब जोड़ा हुब टो में जोड़ा ना मतलब एक वर तो टो अमना उभ टोग मैंवित लिखानने मेरा फ्रियल नमबर तो दोनों बराबर ही होंगे, सभी बात है ना, ठीक है फिर, जाहे जो एक ओमा भी बिलोंग्स को कह ले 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 बेटे, आर ले ले, इसका मतलब क्या कह दूँ में, इसका मतलब मैं यहां कह सकता हूँ, किसाब संक्रिया प्लस, आर्प में क्या है, करे मीनि में गुंद्रम का पालन करती है, तो मैं क्या है, इसपैस्त है कि संक्रिया प्लस, आर्प में करम नहीं में, गुंद्रम का पालन करती है, करम नहीं में, गुण दरम का पालन इसका मतलब देखो किती प्रोपर्टी बता दिया हमने पांच प्रोपर्टी किती प्रोपर्टी बता दिया हमने इन चार पांचो प्रोपर्टी से मिला के क्या कह देंगे इसका अबल पांचों प्रोपर्टिस मिला के क्या हो गैसे है हम कहते हैं । है किया है अभीली सम्मुए के बात हमें सम्मुए की दिखा रहे तो चारों को मिला कि तो क्या हो गया ए विडीकर टैसी मिला तो इस प्रकार क्यूशन करना डो तीन वार पढ़ना अच्छे से करना ठीक है ताकि इसका concept समझ में आए, फिर मिलेंगे नए क्लास के साथ, तब तक जय हिन, जय भारत।